हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चनल बैक तो बेसिक्स दोस्तो हमारे चनल का एक ही लक्ष है एक ही टार्गेट है टू प्लियर यूपी एस एक जामनेशन विदाउट एनी फिर दोस्तो इस डर को दूर भगाने के एक मात्र तरीका है आपके पास कि आप महनत करें अगर आप म को फिल करेंगे मौक टेस्ट लगाएंगे तो क्या होगा आप एक्जाम के नजदीक पहुंचते जाएंगे आपको कॉंफिडेंस आगा आपसे डर जो है आपसे दूर हो जाएगा और इसी स्रिंखला में दोस्तों हम लोग एकॉनमी रिलेटेड एमसी को जब भी सॉल्व कर रहे हैं और हमारा आज का टॉपिक है रिपोर्ट्स एंड इंडेक्स दोस्तों इस टॉपिक को करने से पहले अगर आप रिपोर्ट्स एंडेक्स को रिवाइज कर ले तो बहुत अच्छा लगेगा नहीं रिवाइज कर किया हुआ आपने तो नो प्रॉब्लम ये सेशन भी कि आपके लिए एक रिवीजन की तरह होगा तो आप इसको फिर भी अटेंट कर सकते हैं मेरा नाम है अनन्द मोहन दोस्तों मैं अभी तक यूपिसी के तीन अटेंट्स दी हैं और तीनों ही बार फॉर्चुनेटली मेरा प्रिलिम्स आसानी से निकल गया तो मैंने है है दोस्तों फर्ट प्रेशन रिखते हैं विट रेफरेंस तो इंडिया एनर्जी आउट्लूक तो इंडिया एनर्जी आउट्लूक जो है इस रिलीज़ बाई उनाइट नेशन स्टेंबल डिलॉप्मेंट सॉलूशन नेट्वर्क ठीक है अब त्यों आपको ध्यान में रखना है दोस्तों इंडिया एनर्जी आउट्लूक रिपोर्त है वो यॉनाइटेट नेशनस सब्सक्राइब डिलॉप्मेंट सॉलूशन नेट्वर्क के द्वारा पब्लीस नहीं किया जाता है इसको पॉब्लीस करती Eastern National Energy Agency, international Energy Agency. India Energy Outlook is published by International Energy Agency. तो फ्रस्ट इस राम, दूसरा दीखे, इंडिया द्रेवन ग्रोफ इन रेनेवल इनेअरटी, पोसे किलने पूरी से तुल जाहिगा, तो यह बात सच है, यूण चाइन जो है, वो आपका रेनेवल शेक्टर में, सबसे तेजी से ग्रोव कर रहा है और उसकी बाद सबसे तेजी से ग्रोव करने वाला कंट्री जो है वो इंडिया है तो second statement आपको बिल्कुल correct है तो one का right answer क्या हो जबाएब option number B two only ये जो आज का session है दोस्तो ये तो पड़ा cut full time का है तो आपको मुझे ध्यान से इसलिए सुनना है ताकि आपकी रिवीजन हो सके और नहीं पड़ा हुआ है तो कम से कम आपके ध्यान में बहुत सारी चीज़े आ जाये और एक आधा बार देखेंगे तो बहुत सारी चीज़े आपको याद जोए जाएगे SEBI has recently notified disclosure norms on sustainable related reporting for companies through the business reform and sustainability report which of the following statement is incorrect तो BRSR जो है business reform and sustainability reporting इसके पहले से भी mandate करता था companies को कि business responsibility reporting करने के लिए तो business responsibility reporting के जगा पर अब आ गया है business reform and sustainability reporting यानि अब जो है parameters को environmental, social और governance तीन लॉर्म से देखा जा रहा है इस इसको आप धियाम में रखेंगे तो अब इसमें incorrect statement हम लोगो दोस्तों identify करना है तो देखेंगे now business will have to report on their social and environmental impacts to बिल्कुल social and environmental तो पहला statement तो correct है दूसरा देखें, report will be applicable to top 100 listed entities in terms of market capitalization दोस्तों ये report जो है applicable होगा top 1000 listed companies के लिए सिर्फ 100 ही companies होगा तो बहुत कम होगा दोस्तों एक major chunk तो market का बच ही जाएगा इसलिए जो top 1000 listed entities है market capitalization के टर्म में उनको ये BRSR को follow करना है जो first year था यानि introduced के गयाता है इस year में उस year में BRSR को follow करना voluntary था और second year से अब ये mandatory है तो और कितने companies के लिए top 1000 listed companies के लिए इसलिए इसलिए D is the wrong statement and this is the right answer पाकि आप C देख लिए इट वोड़ी mandatory from financial year 2022-2023 बिल्कुल 2021 और 2022 में ये voluntary था और फिर उसके बाद से ये mandatory हो गया तो C is correct D देखे sustainability reporting includes companies progress towards environmental, social and governance goals बिल्कुल मैं आपको बता है ESG goals के तरब progress को देखेगा तो D is also correct ठीक है तो A, C और D तो correct है and B is the incorrect one hence B is our right answer जोस्तो बहुत ही straightforward question है the energy transition index is released by तो the energy transition index जो है जो है जोस्तो उसको release करता है World Economic Forum आप मुझे बताए कि World Economic Forum का जो annual summit होता है वो कहां पर होता है किस location पर होता है ठीक है अभी हाल पर बहुत news में था ठीक है तो 3 का B is the right answer question number 4 देखते हैं दोस्तों with reference to the Oxfam inequality index which of the following is not the area in which policies and actions are measured in the index देखें जो Oxfam inequality index है वो किस एरिया में measurement नहीं करता है तो workers rights के respect में measurement करता है women's rights के respect में measurement नहीं करता है public services के respect में करता है taxation के respect में measurement करता है remember Oxfam inequality index यह worker rights वर्कर्स राइट्स पॉब्लिक सर्विसेज और taxation लिखना है नहीं बस ध्यान से सुनिए और दिमाग में गड़ाने का कोशिस करें Oxfam inequality index measurement करता है वर्कर्स राइट्स पॉब्लिक सर्विसेज और taxation से रिलेट्ड वीमें राइट्स से रिलेट्ड यह measurement नहीं करता है तो B is our right answer, B is our right answer, all right आई दोस्कों question 5 देखते हैं which of the following statement is incorrect with reference to bear necessities index तो दोस्कों bear necessities index एक idea था जिसको 2020-21 के economic survey में इसको publish किया गया था यह एक तरीके से यह निकालने का कोसिस क्या था कि bear necessity जो एकदम गूल भूच जो आवसकता है वो उसके respect में अलग-अलग state वगरा क्या performance है तो इसके respect में दोस्तों इनकरेक्ट statement हम लोग को identify करना है तो देखें इस index is meant to assess equity in economic development among states and regions in India बिल्कुल तो यह जो है equity economic development में equity यानि कितना समानता है अलग-अलग states में और अलग-अलग regions में इसको यह assess करने का कोशिस क्या था तो यह correct है दूसरा देखें the index is developed with data collected by NSO National Statistical Office in the year 2018 and 19 तो दोस्तों यह जो index बनाए गया है यह 2012 और 2018 के data को युज करके बनाए गया है यानि comparison जो draw किया गया है वो 2012 और 2018 के data के बीच में किया गया है तो भी आपका incorrect है यह C देखें the index has a range of 0 to 1 where 1 represents best access to basic necessities and 0 यानि worst access to basic necessities तो बिलकुल C बिलकुल आपका correct है दोस्तों D देखें the index has reported that poor states has reduced the gap with rich states in providing basic necessities तो बिलकुल poor states ने अपना जो gap है rich states के तुलना में उसको क्या किया है reduce किया तो बिलकुल poor states भी धीरे धीरे तो कम पूर हो रहे है develop हो रहे है facilities प्रवाइड कर रहे है तो जो gap है उसको गोलों भी फिल करने का प्रयास कर रहे है और उसमें success गोज़ हो रहे है तो A, C, D तीनों correct statement है बट B जो है वह आपका incorrect statement है याद रखना कि bare necessities index जो है NSO के द्वारा 2012 और 2018 की data को यूज करके publish किया गया था by the economic survey आई दोस्तो question number 6 देखते है state energy efficiency index is released by बहुत ही आसान question है state energy efficiency index is released by bureau of energy efficiency ठीक है और यह काम करती है आपके ministry of power के अंतरगत ministry of power के अंतरगत इसका formation हुआ है दोस्तों और energy conservation act 2001 के तरद energy conservation act 2001 के तरद ठीक है बस आप ध्यान से सुनिए अगर focus आप सुनते तो आपको benefit हो रहा तो 6 का B is the right answer कि अगरे दोस्तों question number 7 देखते है special report on sustainable recovery seen sometimes in news is jointly released by जो दोस्तों यह special report on sustainable recovery है यह publish किया जाता है international energy agency और नीटी आयोग के collaboration से special report on sustainable recovery यह publish किया जाता है international energy agency और प्लस में नीटी आयोग के ठीक है तो यह जो report है न दोस्तों यह एक बड़े report world energy outlook का पार्ट है world energy outlook का यह पार्ट है world energy outlook भी आपका international energy agency के द्वारा पुब्लीच के जाता है international energy agency पुब्लीच करता है आपका world energy outlook और इसी report का पार्ट है आपका sustainable report on sustainable special report on sustainable recovery जिसमें की international energy agency के help करता है नीटी आयोग ठीक है तो 7th का right answer is option number A special report on sustainable recovery international energy agency प्लस नीटी आयोग प्लस नीटी आयोग जास्तों बाट के सब कार्ट है आई दोस्तों question बार 8 देखते हैं देखें with reference to global social mobility index released by world economic forum consider the following statement तो जो global social mobility index है दोस्तों जिसको की world economic forum publish करता है statements आपको दिया हुआ है कि the report defines relative social mobility as the ability of a child to experience better life than their parents एक बाद ध्यान रहे कि इस report में global social mobility index जिसको की publish करता है world economic forum इसमें दो type की social mobility को define क्या गया है absolute social mobility and relative social mobility तो यह जो लिखा हुआ ना कि report defines relative social mobility as the ability of child to experience better life than their parents यह दोस्तों relative social mobility नहीं है यह absolute social mobility इसले पहला statement गलत है relative social mobility का मतलब क्या होता है relative social mobility का मतलब है कि अपने एक environment में या एक socio economic background में individual का outcome कैसा होगा मने life का outcome कैसा होगा यानि दो एक socio economic outcome, socio economic environment 1 ले लेते हैं और दूसरा socio economic environment 2 ले ले लेते हैं तो socio economic environment 1 में individual का growth कैसा होगा और socio economic environment 2 में individual का growth कैसा होगा इन दोनों के बीची comparison को बोला जागा relative social mobility मेरे बात समझ रहे हैं तो यह है पहला आपका statement गलत है कि among BRICS grouping China is most socially mobile followed by India यह गलत है BRICS grouping में सबसे ज्यादा mobile जो socially mobile country है वो है रसिया रसिया फिर आपका China फिर आपका Brazil फिर है इंडिया फिर है South Africa फिर है South Africa फिर सबसे ज्यादा है रसिया सबसे ज्यादा socially mobile country इस रसिया तो 2 is also wrong तो 8th का right answer क्या हो जाएगा दोस्तों option number D neither 1 nor 2 अजय दोस्तो question 9th देखते है global risk report is published by दोस्तो global risk report publish क्या दता है world economic forum के द्वारा और ये world economic forum के annual summit के annual meeting के पहले publish क्या दता है आप मुझे प्लीज बता दिजे कि world economic forum का annual meeting कहां पर होता है तो 9th का right answer is A global risk report world economic forum report world economic forum मनमे इसको बिठा लिजे आई question 10th देखते है the women business and law index is released by देखे the women business and law index is released by दोस्तों world bank is released by world bank the women business and law index is released by world bank world bank releases the women business and law index ठीक है इसको याद कर लिजे देखे आप इसको लिखेंगे बाद में क्या करेंगा नहीं करेंगा उसके बजाए अभी इसको इसको इदम याद करते चलिए मेरे साथ के साथ में ठीक है 11th question देखे consider the following statements regarding the national multidimensional poverty index देखे एक multidimensional poverty index जो पुरा global है इसको publish करता है Oxford poverty and human development initiative और प्लस में UNDP यह global label पर multidimensional poverty index publish करता है इसमें 10 indicators इसी का Indian version इंडियम अपल भी इसके दाता है इन दोनों के help से Oxford poverty and human development initiative प्लस UNDP और प्लस नीति आयो के द्वारा प्लस नीति आयो के द्वारा और इसमें है total आपके 12 indicators total 12 indicators ठीक है तो पहला देख लिगे the index is released by ministry of child and women development गलत जो national multidimensional poverty index is released by Oxford poverty and human development initiative UNDP प्लस नीति आयोग अगर इंडिया में कोई है तो नीति आयोग है तो पहला statement आपका क्या है गलत है दुस्तों दूसरा दिखें the index has three equally weighted dimensions health education and standard of living बिलकुल the multidimensional poverty index है world वाला भी और जो जो नीति आयोग का भी multidimensional poverty index है दोनों में आपके three dimensions है health education and standard of living लेकिन इन तीन dimensions को further 10 indicators में पाटा गया है global वाले multidimensional poverty index में और total 12 indicators में पाटा गया है national multidimensional poverty index में है statement 2 आपका बिलकुल correct है दूसरा दिखें the index used the national family health survey 4 as baseline तो baseline data जो है दोस्तों इसने NFHS 4 के data से collect किया है तो third statement विलकुल आपका correct है 4 देखें as per the index जारखंड है the highest proportion of people who are multidimensional poor दोस्तों बिहार के रहते हुए यह सोभा के जारखंड को नहीं मिल सकता है तो सबसे पहले है बिहार और दूसरे number पर सबसे ज़्यादा highest multidimensional poor people जारखंड में है दोस्तों और तीसे number पर उत्तर पर्चेस है तो fourth statement आपका गलत है highest number of multidimensional poor people are in बिहार तो 11th का right answer क्या हो जाएगा two and three option number c आई दोस्तों question 12 देखते है which of the following report indexes are published by the world trade organization तो WTO इन में से कौन-कौन सा report को या index को publish करता है तो सबसे पहले देखे trade and development report दोस्तो trade and development report publish जाता है UNCTAD के द्वारा UNCTAD के द्वारा United Nation Conference on Trade and Development तो देखे न United Nation Conference on Trade and Development तो यही तो report publish करेगा trade and development report तो पहला पर गलत हो गया दूसरा देखे enabling trade report enabling trade report world economic forum enabling trade report world economic forum service trade restrictions index service trade restrictions index world bank service trade restrictions index world bank फिर देखे world trade statistical review यह आपका पर्विस करता है WTO world trade statistical review world trade world trade statistical review publish करेगा WTO world trade report WTO world trade report world trade organization तो फोर्थ और फिफ्थ को WTO publish कर रहा है बाकी तीनों को WTO publish नहीं कर रहा है तो 12th correct answer क्या हो जागा दूस्तों option number C4 and type only देखे एक एक बार इसको याद करिएगा ना ये एक बार में याद नहीं होगा दूसरे बार lecture देखेंगे तीसरी बार देखेंगे फिर याद हो जाएगा मैं आपको promise कर रहा हूं अब यहां रिपोर्ट है और यहां organization इसको मैच करना है दोस्तों देखें ग्लोबल इकॉन्मिक प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट इसको publish करता है दोस्तों सकतय है और यहां में होगया देखेंग ग्लोबल इकॉन्मिक प्रोस्पेक्ट्ट रिपोर्ट इपった भीडास वालगे में ग्लोबल लेएंशनस्ते वह स्तेबिलीटी रिपोर्ट मेंद ग्लोबल लंड पानेंचिल स्वाल थेदिन Minister्रिपोर्ट temple इनेफोर्ट ढ्लोबल financial system report को publish करता है दोस्तों यह bank of for international settlement bank for international settlement आपको बताना है कि यह किस country में है ठीक है bank for international settlement है आपका बेसल स्विजर लैंड में खेर मैंने ही बता दिया तो देखें global financial stability report को publish करता है bank for international settlement global financial systems report system ठीक है report publish करता है bank for international settlement तो c का होगया आपका 2 c का होगया 2 बचक्या global competitiveness report global competitiveness report इसको publish करेगा आपका world economic forum global competitiveness report world economic forum यानि कि d का होगया 3 तो a का 4 a का 4 यहां यहां है b का 1 बी का 1 यहीं पर है सिर्ट ठीक है बी का 1 यहीं पर है c का 2 यहीं पर है c में है और d का 3 भी c में है तो इस तरह से are not the publications of the world economic forum इन में से world economic forum का कौन सा publication नहीं है तो पहला देखे global cyber security outlook तो global cyber security outlook है जो है दोस्तों यह आपका world economic forum का report है यह यह world economic forum का report है ठीक है फिर देखे global risk report global risk report उपर भी हम लोग डिसकस के थे यह भी प्लिक्स के जाता है दोस्तों इंस्टिट्ट ऑफ इकानोमिक्स एंड पीस इंस्टिट्ट ऑफ इकानोमिक्स एंड पीस जो की कहा पर है और यहां क्वेस्टन क्या है वीच अमंग दा security outlook, world economic forum, global risk report, world economic forum, global economic prospects, world bank, global peace index, institute of economics and peace Australia, ठीक है तो 14th का D is the right answer है दोस्तों question 15th देख लेते हैं about the global hunger index which of the following statements is our correct global hunger index के regarding correct statement हम लोगों को identify करना है ठीक है पहला देखे इंडेक्स इस प्रिपेड वा यूरोपियन एंग्जियो जॉज और व्ल्ड वाइड एंड वेल्ड हंगर लाइफ पिल्कुर यह दोनों आपके बेसिकली जर्मन एंग्जियो है तो जर्मनी यूरोपी हो गया तो ठीक ह on the basis of which global hunger index is measured देखें global hunger index में maternal mortality नहीं आती है जो भी है बच्चों का ही देखना है आपको यह ध्यान रखना है अंडर नरिस्मेंट है फिर चाइल्ड वेस्टिंग है फिर आपका चाइल्ड अस्टेंटिंग है फिर चाइल्ड मोटालिटी है अंडर नुट्रिशन ओफ चाइ चाइल्ड वेस्टिंग चाइल्ड अस्टेंटिंग और चाइल्ड मोटालिटी नहीं है तो आपका क्या हो जागा रॉंग हो जागा फिर त्री देखें ग्लोबल हंगर इंडेक्स बेस्टरोफ स्कॉर alова no 2v जर्टॉव परपार्फ원स है लेकिन बेस्ट पर्फार्फार्मिंस है लेकिन वर्स्ट परफार्मेंश वन नहीं है वर्स्ट परफार्मेंस ह्हाँ और यहनिन इसका जो वैरिक आता है वह एब हैप इंद्रेड के आपका रॉंग है दोस्तों ग्लोबल हंगर इंडेक्स वैरी करेगा जीरो से लेकर के हंडेट तक में जीरो का मतलब एगदम जीरो हंगर पूई हंगर नहीं और हंडेड का मतलब हंडेड़ परसेंट गर एगदम बहुत खराब इस दींद इस दीए तो फिफ्टेंथ का राइ statements regarding the India patents report India patents report के regarding statements दिया वादा हो तो India patents report published के जाता है NASCOM के द्वारा NASCOM है आपका National Association of Software and Services Companies National Association of Software and Services Companies इसके द्वारा इसको publish के जाता है पहला statement देखे The report was published by the Department of Industrial Policy and Promotion Ministry of Commerce तो ये गलत है India patents report is published by NASCOM पहला statement is wrong दूसरा देखे Indian patents are governed by the Indian Patent Act of 1970 बिल्कुल सही बात है इसी एक्ट के द्वारा इसको govern किया जाता है दीखे तीसरा देखे As per the report artificial intelligence continues to lead in terms of total patents filed under various emerging technology domains बिल्कुल emerging technology domains में सबसे highest जो patents file के जा रहा है वो दोस्तो artificial intelligence के अंतरगत file के जा रहा है उसके बाद फिर machine learning अगरा है इन सारे sectors में सबसे ज़्यादा patents file के जा रहा है in the emerging technology domains ठीक है तो 3 is also a correct statement आप देखी रहे है artificial intelligence में लगतार कितने नए inventions, innovations हो रहे है तो उसमें ही सबसे ज़्यादा patents file के जा रहा है तो 16th का right answer का हो जगा option number B 2 and 3 only आई दोस्तो question 17th देखते है which organization released the net zero industry tracker report net zero industry tracker report तो दोस्तो net zero industry tracker report publish के जाता है world economic forum के द्वारा world economic forum के द्वारा ये देखता है basically कि किस तरीके से industry जो है net zero के तरफ बढ़े net zero का मतलब समझ रहे हैं कि आप जितना carbon atmosphere में release कर रहे हैं उतना ही capture भी कर रहे हैं यानि overall और आप extra greenhouse gases को release नहीं कर रहे हैं तो इसको इससे related जो net zero industry tracker report है इसको publish करता है world economic forum तो 17th का D is the right answer आईए 18th question देखिए which of the following indexes are prepared by NITI तो NITI इन में से कौन-कौन सा indexes को publish करता है तो पहला देखिए composite water management index बिल्कुल इसको नितियाग publish करता है financial inclusion index दोस्तो financial inclusion index को basically publish किया जाता है RBA के द्वारा फिर देखिए export preparedness index इसको नितियाग publish करता है बिल्कुल correct है है फिर देखिए bare necessities index दोस्तो bare necessities index उपर मैंने बताया था इसको किस ने publish क्या था इसको economic survey ने launch क्या था economic survey ने launch क्या था तेक तरीके साब economic survey बोल दीजी या फिर finance ministry बोल दीजी उसने इसको publish क्या था ना कि नीतियायोग ने नीतियायोग का इससे कोई लेना देना नहीं है तो फोर्थ आपका incorrect हो गया two incorrect हो गया one और थ्री आपका correct हो गया एटींत का राइट एंसर क्या हो गया option number a one and three only composite water management index नीतियायोग financial inclusion index RBI export preparedness index नीतियायोग bear necessities index economic survey या फिर finance ministry ठीक है है जुस्तो question number 19 देखते हैं consider the following statements regarding export preparedness index export preparedness index regarding statements आपसे पूछा जारा है उपर ही मैं बता चुका हूँ कि इसको publish कौन करती है इसको नीतियायोग publish करती है export preparedness index और नीतियायोग publish करती है और यह states और यूटीज के बीच में comparison बताता है कि कौन state कितना better perform कर सकता है with respect to export तो पहला देखे export preparedness index is prepared by the ministry of commerce and industry in partnership with the institute of competitiveness तो totally गलत है export preparedness index is published by नीतियायोग तो पहला statement तो गलत है दूसरा देखे export preparedness index is a comprehensive analysis of India's export achievements of states and union territories and identify challenges and opportunities बिल्कुल इसका यही काम है कि states और यूटीज को के बीच में competition को promote करना देखना कि कौन state better perform कर सकती है कौन state में क्या-क्या challenges face कर रहे है with respect to export और किसी states और यूटी में क्या-क्या opportunities हो सकता है with respect to exports all right तो किसी इसको आप ध्यान रखे तो two बिल्कुल correct है three देखे states with higher exports also experience high gross state domestic product यह तो वैसे common sense की भी बात है और ऐसा होता भी है जैसे कि गुजरात जो है बहुत जादा high export करता है तीक है और इसका gsdp भी जो है लगभग third or fourth में रहता है मतलब overall इंडिया में third या fourth rank पर यह रहता है ठीक है जी एसडीप के टर्मस तो येस जो state ज्यादा export करेगा उसका overall GDP में contribution भी अधिक होका ठीक है तो 19th कराइट एंसर क्या होगे दोस्तों option no.b 2 and 3 only आई दोस्तो question no.20 देखते है statements regarding digital payments index correct statements को identify कर रहा है तो digital payment index is published by ministry of finance ठीक है तो पहले ही statement गलत है क्यूंकि digital payment index is published by RBI इसका base year है 2018 ठीक है और यह semi annual basis पर publish के जाता है यानि कि एक साल में दो बार एक साल में दो बार इसको publish के जाता है चलिए digital payments index has been published on an annual basis from 2021 यह गलत annual basis नहीं semi annual basis onwards without any time lag और दोस्तों time lag भी होता इसमें जैसे March का जो report है आप्रिल मई जून जुलाई में आता है ठीक है तो time lag है चार मन्त का और साल में इसको दो पर publish के जाता है March वाला report अप्रिल माई, जून, जुलाई में आता है और September वाला report October, November, December, January में आता है March, July, September वाला report जनुवरी में आता है 4 महिने का time lag के बात आता है क्योंकि calculate वगरा करने में भी तो time lag भी है और annual basis नहीं है semi-annual basis यह नहीं कि साल में दो बार तो दूसरा statement भी आपकर क्या है दोस्तों गलत है तीसरा देखे, demand side factors and supplied side factors of payment infrastructure are the parameters that enable measurement penetration of digital payments in the country, ठीक है तो आज समझ लेजे, जैसे digital payment index है, publish किया जाएगा RBI के दोरा, semi-annual basis पर with 4 मन्थ time lag इदम दिमाग में बिठाते जाएगे, फिर देखे, इसका parameter से उसको समझ लेजे parameter से दोस्तों इसका payment enablers total 5 parameters है, payment enablers एक, दूसरा है आपका payment infrastructure इसमें है कि demand side supply side, यानि ये दो factor के payment enabler, payment infrastructure demand side, payment infrastructure supply side और इसके बाद है दोस्तों आपका payment performance payment performance और फिर है आपका consumer centricity payment enabler, payment infrastructure demand side, payment infrastructure supply side, payment performance और consumer centricity ये 5 factors के आधार पर इसको major किया जाता, तो yes इसमें 2 चीज़ है demand side factors है demand side factors है और supply side factors है बिल्कुल है supply side factors है तो ये इसमें count किया जाता, तो third आपका correct है, फिर्स्ट और सेकेंड आपका incorrect है right answer हो जागा 20 का option number P3 only आई दोस्तो question number 21 देख लेते है consider the following statements regarding international food price index international food price index को दोस्तों publish किया जाता है food and agriculture organization के द्वारा FAO के द्वारा, अगर आप अच्छे student है तो अभी बताई कि FAO का headquarter कहां पर है headquarter FAO का कहां पर है तो इसके बारे में statements पढ़ते हैं दोस्तों published by the world bank the food price index tracks the international prices of the most traded food commodities like cereals, oil seeds, dairy products, meat and sugar सब कुछ सही है but world bank नहीं FAO food and agriculture organization इसको publish करता है तो पहला statement तो होगे आपका गलत दूसरा दिखे the food price index तीक है यहनि FAO food price index FAO food price index FFBI is a measure of the monthly change in international prices of a basket of food commodities with 2014 to 16 as the base period बिलकुल जो FAO food price index है दोस्तों इसका base year है 2014 से 16 ठीक है और यह एक basket of goods का price में monthly change को बताता है तो second statement बिलकुल आपका correct है तो 21 का right answer क्या हो जाएका option number B 2 only ठीक है हाई दोस्तों question number 22 देखते हैं और यह last question है तो please you should try to answer this I will not provide you the answer I will just read out the question question 22 है दोस्तों consider the following statements regarding house price index तो house price index regarding statements है तो इसमें देखिए इसमें incorrect statement आपको identify करना है वाला है देशनल हाउसिंग बैंक ऑफ इंडिया पब्लिसे से quarterly house price index for 10 major cities with the best year for calculation 2010 से 2011 देखे दोस्तों वैसे तो statement मैं आपको guess technique ये सब कुछ नहीं बताता हूं बट आप ऐसे सोचें कि इस statement के गलत होने के कितने chances हो सोचो इसको नेसल हाउसिंग बैंक अगर publish ने करता होगा तो भी ये गलत है अगर ये quarterly basis पर ने publish होता होगा तो भी ये गलत है अगर 10 वेगर cities से जादा ये कम cities के लिए publish करता होगा तो भी ये गलत है और अगर जो calculation है 2010-11 के जगर किसी दूसरे year के basis पर होता होगा तो भी ये गलत है यानि इसके गलत होने के chances बहु जादा है चार तरीके से ये गलत हो सकता है फिलहाल आप इसको समझेंगे कि ये क्या है नहीं है और accordingly you will mark कि it is right or wrong statement दूसरा देखें मैं टेकनीक नहीं बताता हूँ बट ये सब चीज है न टेकनीक काम कर सकती है तीक है फिर दूसरा statement देखें इस बेस्ट अन official data on property price transaction collected from the respective state government's registration authorities तो state government मैं आपको पता है property की sale या purchase होती है तो वहाँ पर एक registry office होता है तो वहाँ से data collect करके ये आपका इस index को publish करता आपको बताना है ये correct है या incorrect है and accordingly you will mark the right answer दोस्तों तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आज का session देखने के लिए अगर आप मेरे से जुड़ना चाते है तो मेरे telegram channel CAC with Anand Mohan पर मुझसे जुड़ चकते है वीडियो को like कर दीजिए, share कर दीजिए, channel को subscribe कर दीजिए और bell icon देपा दीजिए ताकि आपको relevant content directly पहुत सके मिलेंगा आप से एक और नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद